Welcome to Science Lens by Zohaib, and today we are going to discuss about the conservation law in non-nuclear reaction. किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन में कुछ फिजिकल क्वांटिटीज़ कभी भी चेंज नहीं होंगी during and after the reaction. हम कहते हैं कि ये क्वांटिटीज़ हमेशा कंजर्व रहती हैं एक न्यूक्लियर रिएक्शन में। कुछ कंजर्वेशन लॉ को हम पढ़ने जा रहे हैं, जिनमें सबसे पहले conservation of mass and energy. एक न्यूक्लियर रिएक्शन में टोटल एनर्जी रिएक्टेंट की, जो कि मजमुआ होगी उसके रेस्ट मैस और काइनेटिक एनर्जी के नॉन रिलेटिविस्टिक अप्रोच के लिए, जिसमें हमारे पास जो स्पीड होगी वो स्पीड ऑफ लाइट से कम होगी। ऐसे केसेस को हम नॉन रिलेटिविस्टिक केसेस कहते हैं। वो हमेशा बराबर होगी, इक्वल होगी total energy of the product के, और इसको हम conservation of mass and energy कहते हैं। मिसाल के तौर पर एक इंसिडेंट पार्टिकल ए, उसको बम्बार्ड करवाया जाता है एक्स पर टारगेट न्यूक्लियाई। इसके नतीजे में product nuclei Y, outgoing particle B. फर्ज करें कि काइनेटिक एनर्जी ए की इंसिडेंट पार्टिकल की K A, outgoing particle K B और प्रोडक्ट न्यूक्लियाई के वाई। यहाँ पर टारगेट न्यूक्लियाई की काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो होगी क्योंकि वो रेस्ट पर है। So mass conservation of mass energy के मुताबिक इसको हम इक्वेशन फॉर्म में इस तरह लिख सकते हैं। अगर हम एलिमेंट्री पार्टिकल्स के रिएक्शंस को देखें तो उनमें पाई जाने वाली एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होती है और उनकी स्पीड स्पीड ऑफ लाइट के बराबर या उससे ज़ायद भी हो सकती है। तो वहाँ पर हमारे पास नॉन रिलेटिविस्टिक अप्रोच अप्लाई नहीं होती, बल्कि हमें रिलेटिविस्टिक एक्सप्रेशन का सहारा लेना पड़ता है। उस केस में एनर्जी फॉर्म कुछ यूं आएगी। यहाँ पर M naught rest mass of the particle होगा, जबकि P linear momentum होगा।
कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन में इनिशियल मोमेंटम बराबर होगा फाइनल मोमेंटम के। हम एज्यूम करते हैं कि टारगेट रेस्ट पर है और जो टोटल मोमेंटम प्रोडक्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट होता है वो प्रोजेक्टाइल या इंसिडेंट पार्टिकल अपने साथ जो मोमेंटम लेके आता है उसकी वजह से होता है। मसलन पी एक्स हमारे पास मोमेंटम है टारगेट न्यूक्लियस का, पी ए मोमेंटम है इंसिडेंट पार्टिकल का, पी वाई मोमेंटम है प्रोडक्ट न्यूक्लियाई, और इसी तरह पी बी मोमेंटम होगा आउटगोइंग पार्टिकल्स का। तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम के मुताबिक इसको हम इक्वेशन फॉर्म में यूं लिखेंगे। लेबोरेटरी फ्रेम में के मुताबिक टारगेट न्यूक्लियर रेस्ट पर तो ये मोमेंटम ज़ीरो, तो इक्वेशन कुछ यूं लिखी जाएगी। और सेंटर ऑफ मैस फ्रेम के मुताबिक या सी सिस्टम के मुताबिक दोनों पार्टिकल कोलिजन से पहले रेस्ट पर होंगे तो हम यूं लिखेंगे। अगर हमारे पास रिएक्टेंट ज़ीरो हैं तो प्रोडक्ट भी क्या होंगे, ज़ीरो ही होंगे सी सिस्टम में। Conservation of charge atomic number, किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन में टोटल चार्ज रिएक्टेंट का बराबर होना चाहिए टोटल चार्ज प्रोडक्ट के। चार्ज को ना तो आप क्रिएट कर सकते हैं ना आप उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक प्रोटॉन बम्बार्ड करवाते हैं उसको एल्यूमिनियम पर, इसके नतीजे में सोडियम, तीन प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन प्रोडक्ट में आप हासिल करते हैं। तो रिएक्टेंट का अगर हम चार्ज निकालें तो वो चौदह और प्रोडक्ट का टोटल चार्ज निकालें तो वो भी चौदह। सो टोटल चार्ज हमारे पास कंजर्व हो गया। एक और एग्जांपल में हमारे पास न्यूट्रॉन ब्रेक हो रहा है प्रोटॉन में, इलेक्ट्रॉन में, एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल में। टोटल चार्ज रिएक्टेंट का ज़ीरो है, और इसी तरह टोटल चार्ज प्रोडक्ट का भी ज़ीरो हो जाएगा। कंजर्वेशन ऑफ चार्ज ओबे हो जाएगा, एप्लीकेबल हो जाएगा। Conservation of nucleons mass number, किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन में total number of nucleons before और आफ्टर रिएक्शन सेम रहेंगे। न्यूक्लियंस को ना आप क्रिएट कर सकते हैं, ना ही इनको आप किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन में डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। एक फिशन रिएक्शन की एग्जांपल इसमें हम देख रहे हैं। एक न्यूट्रॉन इंसिडेंट करवाया हमने, बम्बार्ड करवाया टारगेट यूरेनियम पर, प्रोडक्ट में बेरियम, क्रिप्टॉन और तीन न्यूट्रॉन्स आपको हासिल हुए। तो इस केस में, इस एग्जांपल में रिएक्टेंट के total nucleon two thirty six before reaction और प्रोडक्ट में भी total nucleon two thirty six after the reactions. So nucleons before and after conserve. Conservation of angular momentum. Total angular momentum vector sum होगा स्पिन एंगुलर मोमेंटम और ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का, वो दोनों साइड पर बराबर होना चाहिए, दोनों साइड रिएक्टेंट और प्रोडक्ट। इसको हम कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम कहते हैं। कंजर्वेशन ऑफ स्पिन, ये लॉ हमें ये बताता है कि वेक्टोरियल सम ऑफ स्पिन ले लें रिएक्टेंट का, अगर वो ऑड इंटीजर मल्टीपल आ जाए एच कट बाय टू के, तो आपके पास प्रोडक्ट भी वेक्टोरियल सम होगा, होना चाहिए odd multiple of h cut by two के। एक एग्जाम्पल में एक हमारे पास न्यूट्रॉन ब्रेक होता है प्रोटॉन में, इलेक्ट्रॉन में, एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल में, और स्पिन अगर हम रिएक्टेंट की निकालें तो वो वन बाय टू है on the left hand side, तो नतीजतन राइट हैंड साइड की स्पिन्स भी हाफ इंटीजर होनी चाहिए, तो वो half integer three by two के ही इक्वल हैं। तो ये law of conservation of spin यहाँ पर ओबे हो रहा है। इसी तरह अगर vectorial sum spin of the reactant का इंटीजर मल्टीपल होगा तो vectorial sum of spin of the product भी इंटीजर मल्टीपल ही होंगे। कंजर्वेशन ऑफ स्टैटिस्टिक्स, इस कानून के मुताबिक, कंजर्वेशन के मुताबिक हमारे पास स्पिन अगर हाफ इंटीजर मल्टीपल होती है पार्टिकल्स की तो फर्मी डिराक स्टैटिक्स भी होते हैं। अगर इंटीजर मल्टीपल हो तो बोस आइंस्टाइन स्टैट्स फॉलो होती हैं। अगर किसी रिएक्शन में पार्टिकल रिएक्टेंट ऑड नंबर हो तो total number of product particle भी ऑड ही होंगे, और यहाँ अगर वो ऑड होंगे तो रिएक्शन फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करेगा। इसी तरह अगर किसी भी रिएक्शंस में हमारे पास रिएक्टेंट्स इवन होंगे तो प्रोडक्ट पार्टिकल भी इवन ही होंगे और ये रिएक्शन बोस आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करेगा, बोस आइंस्टाइन स्टैट्स को फॉलो करेगा। और ये बिहेवियर कंजर्वेशन ऑफ न्यूक्लियॉन जैसा ही है जिसको हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया है। एग्जाम्पल एग्जाम्पल में एक अल्फ़ा पार्टिकल को बम्बार्ड करवाया एल्यूमिनियम पर और प्रोडक्ट में फॉस्फोरस और एक neutron. So total mass right hand side और लेफ्ट हैंड साइड हम निकालें तो थर्टी वन और थर्टी वन ऑड नंबर है, तो रिएक्शन जब ऑड होता है तो वो फर्मी डिराक को फॉलो करता है, फर्मी डिराक स्टैट्स को फॉलो करता है। Conservation of parity, total parity किसी भी न्यूक्लियर रिएक्शन में कंजर्व रहेगी। टोटल पैरिटी ऑफ रिएक्टेंट्स बराबर होनी चाहिए टोटल पैरिटी ऑफ प्रोडक्ट्स के। अभी तक स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शंस में कोई भी वायलेशन रिपोर्ट नहीं की, हमने ऑब्जर्व नहीं की जिसमें वायलेशन हो जाए पैरिटी की, कंजर्वेशन ऑफ पैरिटी की वायलेशन स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शंस में डिस्कवर रिपोर्ट अभी तक नहीं हुई। हाँ, ये ज़रूर है कि पैरिटी वीक इंटरेक्शन में सेम नहीं रहती। Conservation of lepton number, लेप्टॉन नंबर रिएक्टेंट का बराबर होना चाहिए प्रोडक्ट के। लेप्टॉन्स कौन कौन से, जैसे कि इलेक्ट्रॉन, मेयॉन, टॉ, न्यूट्रिनो, इनको हम total lepton number plus one देंगे, जबकि इनके एंटी पार्टिकल्स को हम लेप्टॉन नंबर माइनस वन देंगे। मिसाल के तौर पर एक प्रोटॉन ब्रेक होता है एक न्यूट्रॉन में, पॉजिट्रॉन में और न्यूट्रिनो पार्टिकल में। अब लेफ्ट हैंड साइड पर इक्वेशन को हम देखें तो प्रोटॉन प्रोटॉन लेप्टॉन नहीं है, जिसकी वजह से lepton number on the left side zero हो जाएगा। अगर हम राइट साइड पर देखें तो न्यूट्रॉन लेप्टॉन नहीं है, अगर ये लेप्टॉन नहीं है तो पॉजिट्रॉन जो कि एंटी पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन का, और एंटी पार्टिकल के केस में हम क्या करते हैं, माइनस वन असाइन करते हैं, तो यहाँ पर lepton number minus one assign हो जाएगा और न्यूट्रिनो का लेप्टॉन नंबर प्लस वन, क्योंकि इसका एंटी पार्टिकल एंटी न्यूट्रिनो होता है, तो माइनस वन और plus one right hand side पर हमारे पास लेप्टॉन नंबर ज़ीरो हो जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो जाएंगी और conservation of lepton number obey हो जाएगा। So that's conclude end to our today's lecture.